अमण इलेक्ट्रिकल में दोस्तो आपका स्वागत है दोस्तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगली वीडियो में L&T कांपनी के कॉंट्रक्टर की लेकर आऊँगा तो यहां पर हमारे पास L&T का कॉंट्रक्टर बढ़ावा है तो दोस्तो यह कॉंट्रक्टर हमारे ठीक है पर मैंने आपको बताया था कि मैं इसके और व्यू के बारे में बताऊंगा वीडियो दोस्तो इसकी बाद में आईगी कॉंट्रक्टर की तो दोस्तो जैसे कि आपको बता है L1 L2 L3 L4 तो यहां पर हमारे R Y B और यहां पर N लगता तो यह होल यह अगर जब कोईल पर हम देंगे सप्लाई A1 A2 के कोईल है और यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखावा है 240 वाल्ट 50 by 60 हर्ट और दोस्तो इसमें भी हमारा जब यह हमारे कोईल पर सप्लाई देंगे तो यह होल्ट होजएगा जब यह होल्ट होएगा दोस्तो तो हमारी सप्लाई इन से आउट होजएगी इन से यहाँ से इन से आउट होजएगी जब यह होल्ट होगा अगर यह होल्ट नहीं होगा तो हमारी सप्लाई इधर ही रही इ अगर हम कोईल चेंज कर रहे हो या इसमें एक आवाज आ रही होती है जब यह पुराना हो जाता है तो चीं एक आवाज आ रही होती है जिससे हमें होल्ड होता है कॉंटक्टर उससे हमें एक आवाज आ रही होती है उस अवाज को ठीक करते हैं तब ही हम खोलते हैं ऐसे हम ने तो इसे खोलेंगे तो इसे खोलेंगे दोस्तों यहां पर इस्क्रू नहीं है जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि इस्क्रू वाले दोस्तों थोड़े ठीक रहते हैं यहां पर भी दोस्तों ऐसी ही है यहां पर आप देखें दोस्तों आप यहां पर तरह हमारा खुलिया तो इसके दूसरी साइड जो बैक साइड है उसकी बैक साइड भी हमें ऐसी जाना है और यहां पर हमें टेस्टर को ऐसे करना और थोड़ा आगी की तरफ फोर्स देना जिसकी वज़े से ये खुले और ये खुलिया तो दोस्तो थोड़ा ध्यान से खोले यहां पर कोईल भी होती है अगर हमारी कोईल पे टेस्टर लग गया जिसकी वज़े से इसमें कोईल होती है टान होती है अग तो यहां पर मैंने वैसी फीट कर दिया हैं तो यहां पर मैंने वैसी फीट कर दिया है है तो दोस्तो इसमें भी थोड़ा खोलने का मैंने एक चीज़ बताया था कि यह जो हमारे यह लॉक है जिसमें यह बैठ रहे हैं आप आप देख रहे हैं यह को दिखाते हैं यह आपने देख रहे हैंगे दोस्तों यह थोड़ा अंदर की तरफ है यह शायद आपको ना दिख रहा हूँ यह दोस्तों यहां से आपको दिख जएगा यहां पर आप देख रहे हैं दोस्तों यह जो यह चीज है इसको हम थोड़ा पुश करते हैं जिसकी वज़े से यह लॉक हमारे खुल जाते हैं एक इस सेट है दोस्तों और एक इसकी बैक साइड में यहां पर आप देख रहे हैं दोस्तों यह इसको थोड़ा दोस्तों जब लॉग इसके ओपर बैक ठाल रहता है थोड़ा से पुश करते हैं उपर की तरफ करते हैं जिसकी वज़े से वह खुल जाता है तो यहां पर इसे यह आपने देखा जैसे कि तो इसको थोड़ा सा दोस् खुल जाते हैं और ये हमारा कॉंटक्टर ओपन हो जाता है तो दोस्तो इसमें भी थोड़ी दिक्कत है क्योंकि मैंने आपको बताया था जो स्क्रू वाले होते हैं वो काफी अच्छे होते हैं कि जिनकी वज़े से हमें खुलने में जादा दिक्कत नहीं आती खुलने और डालने में हमें दिक्कत नहीं आती वैसे तो दोस्तो जादा तर खुलते तो है नहीं दोस्तो पर वैसी मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको कभी कोईल चेंज करनी हो तो आपको उसमें दिक्कत नहाती जो स्क्रूव वाले होते हैं क्योंकि उनके लॉग एजली खुल जाते हैं और अगर टूड गे ये लॉग तो आपको पैवी क्या केबल टाई से आपको चिपकाने पड़ेंगे या आपको इसे बांधनी पड़ेगी तो जिसकी बज़े से दोस्तों शायद आपके कॉंटक्टर होल्ड ना हो और ये हमारा खराब ही हो जाए कॉंटक्टर कॉंटक्टर खराब तो नहीं होता चल्दी से दोस्तों पर वैसी मैंने आपको बताया कि जो स्क्रूव वाले होते हैं काफी ठीक लगते हैं मुझे बाकी दोस्तों आपकी चॉइस है कि आप कौन तक खरीज रहे हैं तो दोस्तों हमारे पास L&T का भी मैंने आपको इसके ओवर व्यू के बारे में बता दिया है तो दोस्तों वीडियो तो मैं आपको अभी इसकी हवर भी निकालूँगा कांटेक्टर के ओपर तो दोस्तों अगली वीडियो में आपको TCA कांटेक्टर है उसके बारे में मैं आपको ओवर व्यू थोड़ा सा बताऊंगा और उसे कोल के भी दिखाऊंगा तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आगे है तो दोस्तों इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही